OTT पर रिलीज हुई जॉन अब्राहम और इम्रान हाश्मी स्टारर आक्शन ड्रामा मुंबई सागा देश भर में कोरोना वाइरस कोरन विरस के कारण पिछले साल 2020 में एकोनॉमी को बहुत नुकसान पहुचा था इकोनॉमी के कई सेकर्स के साथ फिल्म इंडिस्ट्री को भी हजारों करोड का नुकसान उठाना पड़ा था इस साल भी मार्ट से देश में कोरोना वाइरस की दूसरी वेव तेजी से बढ़ती जा रही है इस दूसरी वेव ने भी महराष्टर को बुरी तरह प्रभावित किया है इसके कारण प्रदेश में फिल्मों और टीवी शोज की शूटिंग रोग दी गई है प्रोड्यूसर अब अपनी फिल्मों को थियेटर में रिलीज नहीं कर रहे है मजबूरी में प्रोड्यूसर्स अपनी फिल्मों को अनलाइन स्ट्रीमिंग प्लेट फॉर्म पर रिलीज कर रहे है संजे गुपता निर्देशित यह फिल्म 19 मार्च को सिनेमा घरों में रिलीज हो चुकी है जौन अब्राहम, जौन एब्रहाम और इमरान हाश्मी एमरुन हाश्मी ने इस आगामी एक्शन थ्रीलर में पहली बार एक साथ काम किया है अमेजन प्राइम वीडियो ने सुमबार को एक्शन ड्रामा मुंबई सागा के डिजिटल प्रीमियर की घोशना कर दी थी भारत में और 240 देशों और क्शेत्रों में इस प्लेय फॉर्म का सब्सक्रिप्शन रखने वाले यूजर्स अब से इस फिल्म को स्ट्रीम कर सकते हैं इन दोनों कलाकारों के आलावा फिल्म में काजल अगरवाल, प्रतिक बबबर, सुनील शेटी, जैकी श्रॉप, रोहित रॉय, अंजना सुखानी और गुलशन ग्रोवर भी प्रमुख भुमिकाओं में हैं फिल्म में जॉन गैंग्स्टर के रोल में हैं, जो बामबे पर राज करने की महत्वा कांक्षा रखता है, जबकि इमरान हाश्मी ऐसे पुलिस वाले के रोल में हैं, जो जॉन को मारना चाहता है, क्यूंकि जॉन को मारने वाले को 10 करोर रुपे की प्राइज मनी मिलेगी मुंबई सागा को 19 मार्च को थियेटर में रिलीज किया गया था, इस दोरान कुछ प्रतिबंधों के साथ थियेटर में फिल्म दिखाने की अनुमती थी, लेकिन प्रतिबंधों के कारण फिल्म के विवसाये पर बहुत बुरा प्रभाव पढ़ा, थियेटर पर फिल्म मु झाल